विद्यार्थियों, आप पढ़ रहे थे पंचमः पाठः, जिसका शीर्षक है जननी तुल्यवत्सला, और इस पाठ का अध्ययन आपने चार भागों में कर लिया है। अर्थात पांचवें भाग में हम लेकर प्रस्तुत हैं अभ्यास, यानी कि चार भागों में आपने इस पाठ को जो कहानी रूप में था पूरा पढ़ लिया है। अब बारी आती है पाठ के पीछे दिए गए प्रश्नोत्तरों की, तो वो लेकर के मैं यहाँ पर प्रस्तुत हूँ। इससे पहले विद्यार्थियों आपको एक बार बता दूं कि यहाँ पर आपने चार भागों में क्या-क्या पढ़ा। पहले भाग में आपने सामान्य परिचय पढ़ा, जिसमें आपने शीर्षक परिचय के साथ में संदर्भ ग्रंथ जो कि महाभारत है और महाभारत के तीसरे पर्व से ये पाठ लिया गया है, ऐसा आपने पढ़ा। और उसके आगे दूसरे भाग में आपने कथा का प्रारंभिक भाग पढ़ा। दूसरे, दूसरे भाग के पश्चात तीसरे भाग जो आपने पढ़ा कथा या द्वितीय भाग, उसमें आपने पढ़ा है क्या, कहानी का अगला भाग, ठीक है ना, कि कहानी में किस प्रकार वर्णन किया गया है सुरभि और इंद्र का संवाद। और अंतिम भाग यानी कथा का जो अंतिम भाग है वो भाग संख्या आपने चार में पढ़ा, और वहां पर पाठ में आपने पढ़ा कि जो सुरभि है वह अपने पुत्र के प्रति ज़्यादा स्नेह दिखाती है और इंद्र की कृपा से वह सही हो जाता है। वह जो दीन पुत्र है सुरभि का बैल, और किसान उसको लेकर के घर आ जाता है। चूंकि इंद्र के द्वारा क्या कर दिया जाता है, वर्षा कर दी जाती है, जिससे कि किसान प्रसन्न होता है और वह बैल भी ठीक हो जाता है। इस प्रकार वह घर आता है। तो ये जो कहानी है लघु कहानी, जो कि माँ के स्नेह को, माँ के ममत्व को और प्राणियों के संरक्षण के लिए हमें प्रेरित करती है कहानी, ऐसी आपने पढ़ी। अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं। तो कॉपी पेन आप साथ में लेके बैठ चुके होंगे और अभ्यास प्रश्नों से पहले पिछले भाग के जो प्रश्न थे उनके उत्तर की जांच हम करेंगे और तत्पश्चात पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तरों को लिखेंगे। तो लिखना प्रारंभ कीजिए आप। यहाँ मूल्यांकन प्रश्न पिछले भाग के पहला प्रश्न था, बहूनि अपत्यानि कस्याः सन्ति। तो यहाँ पर एक पद में उत्तर लिखना था। तो प्रश्न था कि बहुत सारे पुत्र जो है वो किसके हैं, किसके थे, सुरभि के। तो यहाँ षष्ठी का एक वचन है तो उत्तर भी षष्ठी एक वचन में आएगा। दूसरा प्रश्न है, सर्वेषु अपत्येषु जननी कीदृशी भवति। सभी पुत्रों में जो माता है वो कैसी होती है, माता होती है तुल्यवत्सला, यानी कि समान स्नेह वाली होती है। अब यहाँ एक पद में पूछा था इसलिए ऐसा लिखा, ठीक है, पूर्ण विराम लगा दीजिए। आगे चलिए, तीसरा प्रश्न था, कस्मिन मातुः अधिका कृपा सहजैव भवति। किसमें माता की कृपा समा मतलब स्वाभाविक होती है और वो भी कैसी, अधिका, ज्यादा होती है। तो किसमें होती है ऐसा आपको बताना है पूरे वाक्य के साथ में। तो दुर्बले, ठीक है ना, दुर्बले सुते मातुः अधिका कृपा सहजैव भवति, दुर्बल पुत्र में। आ गई बात समझ में? आगे देखिए, कृषकः किम कृत्वा गृहम अगच्छत, किसान जो है वो क्या करके, ठीक है, घर पे चला गया। तो पूर्ण वाक्य में उत्तर लिखना है, क्या किया था उसने? जो कृषि कार्य है उससे विमुख होकर के चला गया था बैलों को साथ में लेकर। तो कृषकः हर्षातिरेकेण कर्षण विमुखः सन् वृषभौ नीत्वा गृहम अगच्छत। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। आगे है दीने पुत्रे इत्यनयो पदयो, इन दोनों पदों में से विशेषण पदम, कौन सा पद? विशेषण पद आपको चुन करके लिखना था। तो पुत्र है और दीने है, तो यहां पर ये तो है विशेष्य, क्योंकि पुत्र कैसा है? पुत्र तो पुत्र है, और पुत्र कैसा है? दीन है, तो ये आपका विशेषण हो जाएगा। ठीक है ना, ये आपका क्या है? विशेषण। तो उत्तर क्या हो गया? दीने। बहून्यपत्यानि में संतीति सत्यम अस्मात् वाक्यात, इस वाक्य से, ये पूरा वाक्य है, यहां से कर्तृपदम, ठीक है, क्रियापदम च, यानी कि दो बातें यहां पर है, कर्तृपद और क्रियापद दोनों आपको चुन करके लिखना है। तो आ जाइए यहां बहूनि अपत्यानि, तो इसको अलग अलग करेंगे तो आपको पहले भी बताया था, बहूनि अपत्यानि, ठीक है, में संतीति, इसको अलग करेंगे हम यहां पर संतीति, संति और इति। तो यहां पर देखिए ये संति तो क्रिया है, क्या है? क्रिया, तो संति लगा दिया। अब कर्ता क्या है? अपत्यानि, ये विशेष्य है तो यही कर्ता है, ये विशेषण है तो ये नहीं आएगा। हाँ, यदि हम लिखना चाहें तो लिख दीजिए, कोई गलती नहीं होगी इसमें, क्योंकि ये इसका विशेषण है, लेकिन सिर्फ हमें कर्ता और क्रिया पूछा है तो अपत्यानि संति ये हमारा उत्तर होगा। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए, शीघ्रम इति पदस्य विलोम पदम, शीघ्रम इस पद का विलोम पद चुन करके लिखना था, तो क्या था? अचिरात, यही पद आया था। ठीक है, फिर है श्लोकम पठित्वा श्लोकान्वयम पूरयत, श्लोक को पढ़कर श्लोक का अन्वय करना था, तो आपने किया कि सर्वेषु अपत्येषु च जननी तुल्यवत्सला भवति, सा माता दीने पुत्रे तु कृपार्द्र हृदया भवेत्। ठीक है, समझ में आ गया। तो आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए अभ्यास पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तर। देखिए, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न, वृषभः दीनः इति जानन् अपि क तम नुद्यमानः आसीत्। ठीक है, वृषभ जो है, बैल है, उसको दीन जानते हुए भी कौन उसको आ, मतलब धकेल रहा था, हाँक रहा था? तो कृषकः या कृषिवलः। कृषिवालः नहीं होता विद्यार्थियों, कृषि वलह होता है, ठीक है ना। तो यहाँ दो पद इसलिए लिखे हैं ताकि जो भी आपको इजी लगे वो आप लिख लीजिएगा। फिर है वृषभः कुत्र पपात, बैल कहाँ गिर गया था? भूमौ, ठीक है। फिर है दुर्बले सुते कस्याधिका कृपा भवति, किसकी अधिक कृपा होती है? तो माँ की होती है, तो यहाँ जनन्या लिखा, लेकिन पाठ, पाठ में सुरभि का नाम आया है, उसकी ज्यादा है तो कृपा, तो वहां सुरभे, तो यहाँ दोनों ही सही हैं। सामान्य रूप से हम देखेंगे तो दुर्बल जो कौन होता है, संतान होती है, उसमें माँ की कृपा होती है। पाठ की दृष्टि से हम देख रहे हैं तो वहां पर सुरभि हम लिख सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? आइए जानते हैं आगे। कयोः एकः शरीरेण दुर्बलः आसीत्, ठीक है ना। कयोः किन में से एक दुर्बल शरीर वाला था, तो बलिवर्दयो, ठीक है। चंडवातेन मेघरवैश्च सह क समजायत, ठीक है। अत्यधिक वर्षा के, अत्यधिक हवा के साथ, मेघों की आवाज के साथ क्या हुई, ठीक है ना। तो यहां पर है क्या हो गया, क सम समजायत, क्या हुई, वर्षा होना चाहिए यहां पर, तो प्रवर्षः, यहां उत्तर आएगा प्रवर्षः। ये गलत है, यहां पर प्रवर्षः लिख लीजिए, उत्तर आएगा प्रवर्ष, वर्षा हुई, ठीक है। आगे देखिए, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत, ठीक है। तो यहाँ पहला प्रश्न है कृषकः किम करोति स्म, कृषक क्या कर रहा था? तो कृषकः बलिवर्धाभ्यां क्षेत्र कर्षणं करोति स्म, ठीक है। कृषक बैलों से क्षेत्र का जोतने का काम, खेत जोतने का काम कर रहा था। दूसरा है माता सुरभि किमर्थम अश्रूणि मुंचति स्म, माता सुरभि जो है किस लिए आंसू छोड़ती है या आंसू निकल आते उसके? तो देखिए माता सुरभि भूमौ पतिते पुत्रम दृष्ट्वा अश्रूणि मुंचति स्म, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। सुरभि इंद्रस्य प्रश्नस्य किम उत्तरम ददाति, सुरभि इंद्र के प्रश्न का क्या उत्तर देती है? तो देखिए सुरभि इंद्रस्य प्रश्नस्य उत्तरम ददाति यत् यदि मम सहस्र पुत्रम अस्ति तथापि सर्वेषु मम समस्नेह सम स्नेहम अस्ति, किंतु कश्चन पुत्रः दीनः अस्ति चेत् तस्मिन् अधिका कृपा अस्ति, ठीक है। आगे देखिए, मातुः अधिका कृपा कस्मिन् भवति, माता की अधिक कृपा किसमें होती है? मातुः अधिका कृपा दीने पुत्रे भवति। आगे देखिए, आगे पांचवा है इंद्र दुर्बल वृषभस्य कष्टानि अपाकर्तुम किम कृतवान। इंद्र ने जो यहाँ विसर्ग लगा लीजिएगा कि जो दुर्बल वृषभ था उसके कष्टों को दूर करने के लिए क्या किया? तो इंद्र दुर्बल वृषभस्य कष्टानि अपाकर्तुम, यहाँ अनुस्वार आएगा, चंडवातेन मेघरवैश्च सह वर्षां कृतवान, ठीक है। फिर है जननी कीदृशी भवति, माता कैसी होती है? जननी तुल्यवत्सला भवति।
अगला है पाठ्यस्मिन् कयो संवाद विद्यते, पाठ में किन दो का संवाद है? तो पाठ्यस्मिन् इंद्र सुरभ्यो संवादः विद्यते, इंद्र और सुरभि का संवाद है। आगे चलिए, पहला देखिए यहाँ पर तीसरा जो प्रश्न है उसको देखिए यहाँ पर, क स्तंभे दत्तानां पदानां मेलनम ख स्तंभे दत्तई समानार्थक पदई, समानार्थक पदों के साथ करना है। तो यहाँ पहले में है कृच्छ्रेण और यहाँ पर है वृषभ। लेकिन अब इसको मिलाएं कैसे विद्यार्थियों, तो ये अगर आपके मन में प्रश्न है तो ध्यान रखिएगा, इसमें जो विभक्ति है, जो पुरुष वचन लिंग है उसको देखिए और उसको यहाँ पर ढूंढिए, वो इसके सामने आएगा। तो देखिए कृच्छ्रेण, यहाँ तृतीया विभक्ति है, इसका अर्थ हुआ है कठिनता से, और यहाँ पूछा है समानार्थक, तो ये तृतीया एक वचन है, यहाँ तृतीया का एक वचन आप देखेंगे तो ये भी नहीं है, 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 काठिन्यन ये है, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे क। ठीक है, समझ में आ गया, यानी कि इसके साथ क्या होगा, काठिन्यन ये वाला होगा। ठीक है, फिर है चक्षुर्भ्याम, आंखों से, ठीक है ना, तो यहाँ नेत्राभ्याम ये हो गया, तो यहाँ ख लिख लीजिए। जवेन तीव्र गति से, तो तीव्र गति है द्रुत गतिया, इसको भी बोलते हैं तीव्र गति से ग। फिर है आगे इंद्र, इंद्र, इंद्र के लिए बहुत सारे आए हैं, वासवः यहाँ पर है तो घ। फिर है पुत्राः, पुत्र, तो यहाँ पुत्रों के लिए क्या है, सुताः, यहाँ देखिए ग। ठीक है, फिर उसके बाद में शीघ्रम जल्दी, तो इसके लिए है अचिरम, यह आ गया, तो यहाँ च। और फिर क्या बच गया, बलिवर्ध, इसके लिए एक जो बच गया वो यही आएगा। ठीक है ना, तो इस प्रकार हम यहाँ पर इनको अर्थ की दृष्टि से और विभक्ति वचन की दृष्टि से भी पहचान सकते हैं। तो आप किस प्रकार लिखेंगे, आप इस प्रकार इनको लिखेंगे, यह आपका उत्तर रहा। ठीक है, समझ में आ गया। आइए आगे चलते हैं। चौथा, स्थूल पदम आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। यहाँ पर जो आ, अलग कलर में दिया हुआ है इसके आधार पर आपको प्रश्न बनाना है। तो प्रश्न क्या है पहला, सह कृच्छ्रेण भारम उद्वहति, ये एक वाक्य है, इसमें प्रश्न बनाना है कृच्छ्रेण के आधार पर। तो यहाँ तृतीया का एक वचन है, तो यहाँ तृतीया का एक वचन जो प्रश्न बनाएंगे तो आएगा केन, तो स केन भारम उद्वहति, और अंत में हमें क्या लगाना है, प्रश्नवाचक। ध्यान रखें विद्यार्थियों, कभी-कभी आप क्या करते हैं, केवल इस पद को केन को लिखकर ही छोड़ देते हैं, यानी कि यहाँ पर केन लिखा और छोड़ दिया और पूरा वाक्य नहीं लिखते, तो इससे प्रश्न नहीं बनेगा। इससे प्रश्न नहीं बनेगा अर्थात आपको पूरा वाक्य लिखना होता है और अंत में जाकर के आपको प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना पड़ता है। कभी-कभी आप प्रश्नवाचक चिन्ह भी नहीं लगाते तो वो गलती हो जाती है जल्दीबाजी में, या यूं समझ लीजिए आप ध्यान नहीं देते इस वजह से, तो प्रश्नवाचक चिन्ह भी लगाना है तभी वो प्रश्न माना जाएगा।
आगे देखिए, सुराधीपः ताम अपृच्छत। तो यहाँ सुराधीपः ये प्रथमा का एक वचन है तो हमारा जो प्रश्न बनेगा वो कह ताम अपृच्छत, ये प्रश्न बनेगा। फिर है अयम अन्येभ्यो दुर्बलः, ठीक है ना? तो यह दूसरों से दुर्बल है तो यहाँ अन्येभ्यो तो यहाँ पर केभ्य, ये हमारा प्रश्न बनेगा। अयम केभ्य दुर्बलः, ठीक है? आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए, धेनुनाम माता सुरभि आसीत, इसके स्थान पे बनाना है तो केशाम, ठीक है ना? माता सुरभि आसीत, ठीक है? तो यहाँ समझ में आ गया। फिर आगे देखिए, सहस्राधिकेषु पुत्रेषु सत्स्वपि सा दुखी आसीत। तो सहस्राधिकेषु तो यहाँ पर केशु, ठीक है? फिर आगे चलिए। अच्छा प्रश्न क्या बना? केशु पुत्रेषु सत्स्वपि सा दुखी आसीत, ठीक है? आगे देखिए, अगला प्रश्न। अगला देखिए, रेखांकित पदे यथा स्थानम संधिम संधि संधिम विच्छेदम व कुरुत। यानी संधि भी कर सकते हो, संधि विच्छेद भी। जैसी स्थिति आपके यहाँ पर दे रखी है तो ध्यान रखिए विद्यार्थियों, प्रश्न का एक तरीका ये भी है संधि को इस प्रकार वाक्य में देख करके आपसे पूछा जाए या सीधा आपको इस प्रकार मतलब जो है उदाहरण दे दे। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो देखिए, कृषक क्षेत्र कर्मण क्षेत्र कर्षणम कुर्वन् आसीत, तो ये पद है, इसको मिला करके कुर्वन् आसीत, ये आपका उत्तर होगा। तयोरेकः, तयोधन एकः, ये आपका उत्तर होगा। यहाँ पर नुट आगम संधि है, ठीक है, कौन सी संधि है? नुट आगम संधि है, जो कि हल संधि का उदाहरण है। तयोरेक, यहाँ पर ऋत्व संधि है, जो कि किसका है? विसर्ग का है, ठीक है। फिर है तथापि वृषः न उत्थितः, नोत्थितः, यहाँ पर गुण संधि है, जो कि अच का है भेद। सत्सु अपि बहुषु पुत्रेषु अस्मिन् वात्सल्यम कथम सत्सु अपि, यहाँ यण संधि है, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। तथा अपि अहम एतस्मिन् स्नेहम अनुभवामि तथापि अहम एतस्मिन्, ये पद बनेगा, ठीक है ना। यहाँ पर दीर्घ भी है और यहाँ पर यण भी है, समझ में आ गया। दो संधियां यहाँ पर है। मैं बहूनि, यहाँ बहूनि जो है बड़ा आएगा, अपत्यानि संति तो बहून्यपत्यानि संति, ठीक है, बहून्यपत्यानि संति, ये पद बन जाएगा आपका। यहाँ यण संधि है। फिर है सर्वत्र जलोपप्लवः संजातः, जल उपप्लवः, यहाँ गुण संधि है, यहाँ यण है, ठीक है ना, यहाँ पर दीर्घ भी है और यण भी है, समझ में आ गया। तो आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए छठा प्रश्न, अधोलिखितेषु वाक्येषु रेखांकित सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम। रेखांकित जो सर्वनाम पद है यहाँ पर वो किसके लिए प्रयोग किया गया है वो आपको बताना है। तो देखिए, साच अवदत भो वासव अहम वृषम दुखिता अस्मि।
ठीक है, सा च अवदत, उसने बोला। तो यहाँ उसने बोला ये स्त्रीलिंग है। अब स्त्रीलिंग में हमारे पास में एक ही जो है चरित्र आया था, एक ही पात्र आया था सुरभि। तो यहाँ किसके लिए आया है वो हमें लिखना है। तो कस्मई, देखिए यहाँ पर चतुर्थी के एक वचन में उत्तर देना है हमें। तो सुरभये या सुरभे कृते। अच्छा यहाँ देखिए, यहाँ एक तरीका और है कि आपको चतुर्थी का रूप याद नहीं आ रहा तो षष्ठी का रूप लिख करके आगे कृते ये अव्यय लगा दें तो इस प्रकार भी आपका उत्तर सही होगा। फिर है पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा अहम रोदीमि, यहाँ रोदीमि जो है छोटा आएगा। सुरभये, यहाँ अहम किसके लिए आया है? सुरभये। ठीक है, आगे देखिए, सह दीना इति जानन अपि कृषक तम पीड़यति। सह जो है, ठीक है, वह दीनः इति जानन अपि कृषकः, ठीक है, वह दीन है ऐसा जानते हुए भी कृषक ने उसको पीटा या उसको ताड़ा। ठीक है, तो सह कौन? बलिवर्धाय, बलिवर्धाय के लिए आया है। फिर है मैं बहूनि अपत्यानि संति, मेरे बहुत सारे पुत्र हैं, तो ये सुरभि के लिए आया है। स च ताम एवं असांत्वयत, वह उसको इस प्रकार अशांत मतलब सांत्वना देता है या उसने दी। तो यहाँ सह जो है वो इंद्र के लिए आया है। सहस्रेषु पुत्रेषु सत्स्व अपि तव अस्मिन् प्रीति अस्ति, ठीक है ना, तो तव यानी तुम्हारे, तो ये तुम्हारी जो है वो किसके लिए आया है? सुरभि के लिए। यहाँ युष्मत शब्द है और युष्मत शब्द भी सर्वनाम शब्द होता है। ठीक है, आगे बात समझ में आइए, आगे चलते हैं। आगे देखिए सातवां प्रश्न है, क स्तंभे विशेषण पदम लिखितम, ख स्तंभे विशेष्य पदम। क में तो क्या है विशेषण, दूसरे में विशेष्य, तो दोनों को क्या करना है, हमें मिलाना है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर विशेषण विशेष्य की भावना है, तो यहाँ पर देखिए कश्चित, इसको देखेंगे हम इस पद को, तो यहाँ पर इस जैसा, यानी इस जैसे का मतलब जिसमें इसमें जैसी विभक्ति वचन है उसी प्रकार से हम यहाँ पर देखेंगे। तो कश्चित कोई, कोई यहाँ ध्यान हो आपकी पहली लाइन आई थी कोई कौन, कृषक किसान, तो यहाँ कृषक पद आया है क्या? जी हाँ आया है, तो यहाँ पर क हो जाएगा। ठीक है, फिर उसके बाद में अब क्या बच गया, दुर्बलम, दुर्बलम, दुर्बल कौन था, बैल, तो बैल के लिए कोई पद आया है क्या? आया है, तो यहाँ ख हो जाएगा। फिर है क्रुद्ध, क्रोध कौन कर रहा था या क्रोध कौन था, क्रुद्ध कौन था, कृषक, उसके लिए क्या पद आया था, कृषिवलः, तो यहाँ पर ये ग हो जाएगा। ठीक है, फिर है सहस्राधिकेशु, हजारों में से, तो हजार कौन थे, पुत्र, तो यहाँ पुत्रेशु, यहाँ सप्तमी बहुवचन है, यहाँ सप्तमी बहुवचन है, ये यहाँ हो जाएगा। फिर है अभ्यधिकः, अधिक, ठीक है ना, क्या कृपा, तो यहाँ कृपा ये रही, तो यहाँ पर ये ग हो गया। फिर है विस्मितः, आश्चर्यचकित हो जाना, तो यहाँ कौन हो गया था, आखंडलः, तो यहाँ पर ये विस्मितः च।
फिर है आगे तुल्यवत्सला, तुल्यवत्सला कौन है? जननी, तो ये यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार हो जाएगा, आपको क्रॉसिंग नहीं करनी है, मिलाना नहीं है, यहाँ नंबर लिख करके सामने लिखना है इस प्रकार। कश्चित कृषकः दुर्बलं वृषभः क्रुद्धा कृषिवला सहस्राधिकेषु पुत्रेषु अभ्यधिका कृपा विस्मिता अखंडलः तुल्यवत्सला जननी। ठीक है, समझ में आ गया। तो यह इस प्रकार आपके प्रश्नोत्तर भी पूरे हो जाते हैं और यहाँ पर यह पांचवा पाठ आपका समाप्त होता है। यहाँ पर विद्यार्थियों आपको माँ का स्नेह किस प्रकार सभी संतानों में होता है और जो दुर्बल होती है उसमें अधिक होता है, ये आपको जानने को मिला और आपको सीख मिली कि जो प्राणी होते हैं, चाहे वो कैसे भी प्राणी हो, ठीक है ना, दुर्बल या कैसे भी, उन सभी के प्रति हमारी हमदर्दी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो आपने ये सीखा, लिखा और अच्छे से समझा। आगे हम अगले भाग में यानी कि अगले पार्ट के साथ फिर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।